आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो सोचते होंगे कि हमें जब अपना नया फोन खरीदना है, हमें Offline Market में खरीदना है। कुछ कहते होंगे कि यार मैं अपने घर के कंफर्ट से बाहर निकलूँगा ही नहीं, मैं किसी भी ऑनलाइन पोर्टल में जाऊँगा, फोन ले लूँगा। तो लेकिन यहाँ पर यह भी सवाल आता होगा किसी किसी के दिमाग में कि यार ये ऑफलाइन में क्यों नहीं फोन आ रहा है, ये खाली ऑनलाइन में क्यों आ रहा है? तो इसका जवाब तो आपको मालूम ही है, बहुत सारे ब्रांड्स कहते ही हैं कि हम इसको खाली ऑनलाइन मॉडल बना रहे हैं क्योंकि क्योंकि इससे कॉस्ट थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन की कॉस्ट है वो कम हो जाती है, इसकी वजह से हम आपको फोन सस्ते में दे पाते हैं। लेकिन क्या ये बात हंड्रेड परसेंट सही है? और साथ ही साथ अगर आप जानना चाहते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कैसे चलता है हिंदुस्तान में मोबाइल्स के संदर्भ में, कि कब उनके पास सामान आता है, क्या उनका कुछ कमीशन होता है, क्या वो कमीशन ऑनलाइन से आ, मिलता जुलता आता है या कम होता है, इसी की वजह से कुछ लोग पुश करते हैं, कुछ पर्टिकुलर हैंडसेट को पुश नहीं करते हैं। तो आज का वीडियो है आपके लिए। मैं हूं संदीप और मेरे साथ है अजय। अरे सबसे पहला सवाल आपसे कि ऑनलाइन में जो प्रोडक्ट आता है उसमें सच में ऑफलाइन के कंपैरिजन में हर टाइम मार्जिन कम होते हैं जो कंज्यूमर्स को पास ऑन कर सकता है ब्रांड की, हमेशा ऐसा नहीं होता है।
देखिए, मार्जिन्स कम होते हैं और कॉस्ट ऑफ सेल्स लोअर होती है ऑनलाइन में, क्योंकि जब जैसा आपने कहा जब आप ऑफलाइन में जाते हैं तो ऑफलाइन के अंदर आपको डिस्ट्रीब्यूशन चैनल मार्जिन होते हैं, उसके अंदर आपका डिस्ट्रीब्यूटर का मार्जिन होता है, सब डिस्ट्रीब्यूटर का मार्जिन होता है, रिटेल का मार्जिन होता है, तीन टियर मार्जिन के होते हैं। उसके अलावा आपकी एक सेल्स टीम होती है, तो जिसको हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ सेल्स, उसकी सैलरी होती है, उसका ट्रैवल बिल होता है। तो जो कॉस्ट ऑफ सेल्स होती है वो ऑफलाइन में हर समय ऑनलाइन से ज्यादा होती है, तो उस वजह से ऑनलाइन के अंदर profitability of the company will always be higher, मतलब हर समय प्रॉफिटेबिलिटी ऑनलाइन में ब्रांड को ऑफलाइन से ज्यादा होगी। और दूसरी तरीके से देखें तो चांसेस कि वो बेटर प्राइस में माल बेच पाए, बेटर प्राइस में मॉडल को लॉन्च कर पाए, उसके लिए ऑनलाइन बेटर रूट है ऑफलाइन के कंपैरिजन।
यानी कि ऑफलाइन रिटेलर्स हमेशा नाराज ही रहने वाले हैं ब्रांडों से कि भैया आप उस दाम पे हमें भी फोन दो, हम उस पे बेचे, वो मुमकिन नहीं है।
नहीं, वो थोड़ा सा गेम अभी चेंज हो रहा है क्योंकि हिंदुस्तान में एएसपीज फोन की बढ़ रही है। एएसपी मतलब एवरेज सेलिंग प्राइस, वो बढ़ती जा रही है। और जब एवरेज सेलिंग प्राइस बढ़ती है तो कस्टमर जब पैसा ज्यादा खर्च करता है तो वो कोशिश करता है कि मैं फोन को एक्सपीरियंस करूँ। ये चीज एप्पल के लिए शायद अप्लाई नहीं करती बिकॉज एप्पल की अपनी एक स्टैंडिंग है, अपना एक स्टेटस है। बट एप्पल के अलावा कोई भी ब्रांड जो हायर प्राइस पे माल बेचने जाएगा उसमें कस्टमर एक बार फोन को लुक, फील और एक्सपीरियंस को देखेगा, उसको देखने के लिए उसको ऑनलाइन पे ऑफलाइन पे जाना पड़ेगा, वो ऑनलाइन पे उसको एक्सपीरियंस नहीं होगा। तो अगर वो कोई भी ऑल्टरनेटिव देखेगा beyond Apple and beyond let us say जो फ्लैगशिप डिवाइसेस आती है सैमसंग की, जो एस सीरीज की टॉप डिवाइसेस है या वन प्लस की जो महँगी वाली डिवाइस है, इसके अलावा अगर किसी भी अगर दूसरे ब्रांड की अगर वो महँगी डिवाइस खरीदने जाएगा तो वो ऑफलाइन में जाके उसको जरूर ट्राई करने की कोशिश करेगा एक बार कि वो ऑफलाइन में जाके उसको देख ले। शायद ऐसा हो सकता है कि ऑफलाइन में देखने के बाद में प्राइस चेक करने के बाद में उस फोन को वो ऑनलाइन से खरीद ले, पर एक बार ऑफलाइन में वो जरूर जाएगा।
जी राइट। तो अब ये समझ लेते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन होता कैसे है? सबसे पहले अगर फैक्ट्री, अब तो बहुत सारे फोन इंडिया में असेंबल हो रहे हैं, तो फैक्ट्री में कंसाइनमेंट पूरा रेडी हो गया है, उसके बाद वो कहाँ जाता है, किस लेवल पे डिस्ट्रीब्यूशन होती है, और एक्चुअल में जो हमारे घर के सामने दुकान है या फिर मल्टी ब्रांड आउटलेट हो गया, आप क्रोमा की बात कर लीजिए, रिलायंस की बात कर लीजिए, उन तक पहुंचने में कितने परसेंट कमीशन लोग लेते हैं, इसके बारे में कुछ खुलासा कीजिए।
फैक्ट्री से माल निकल के कंपनीज के वेयर हाउसेज में आता है। एक नॉर्मली हर कंपनी का एक मदर वेयर हाउस होता है जहां पहले माल को लिया जाता है, उसके बाद उस मदर वेयर हाउस से different states, because state billing भी होती है, डिफरेंट स्टेट्स, हर स्टेट में प्रैक्टिकली हर ब्रांड का अपना एक वेयर हाउस होगा, वो उस वेयर हाउस में जाएगा, स्टेट वेयर हाउस में जाएगा, उस स्टेट वेयर हाउस से फिर वो बिलिंग होगी टू दी डिस्ट्रीब्यूटर, वो चाहे वो स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर हो चाहे वो आपका सिटी डिस्ट्रीब्यूटर हो, उनको माल जाएगा।
जी।
उस, उस डिस्ट्रीब्यूटर के बाद में अगर वो स्टेट का डिस्ट्रीब्यूटर है उसके अंडर में जिसको आप बोलते हैं माइक्रो डिस्ट्रीब्यूटर्स, वो बिलिंग होगी उस स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर के वेयर हाउस से, स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर बिलिंग करेगा माइक्रो डिस्ट्रीब्यूटर को, और फिर माइक्रो डिस्ट्रीब्यूटर अपने उस सिटी में या उस सिटी के एरिया में, जैसे दिल्ली के अंदर सात डिस्ट्रीब्यूटर है किसी ब्रांड के, तो वेस्ट दिल्ली का डिस्ट्रीब्यूटर अपने एरिया के डिस्ट्रीब्यूटर जो डीलर्स है, रिटेल स्टोर्स हैं, उनको बिलिंग करेगा। ये तो हो गया ऑफलाइन की आपकी जो मॉम एंड पॉप स्टोर की जो बिलिंग होती है वो इस तरीके से होती है।
और जो आपने बताया था कि वेयर हाउस पे सामान चला गया, इनको गोडाउन में चला गया, उस गोडाउन से फिर स्टेट के गोडाउन में जा रहा है, स्टेट के वेयर हाउस में जा रहा है, तो वो कौन करता है? वो ब्रांड खुद करता है या डिस्ट्रीब्यूटर उसका देखभाल करता है?
नहीं, वो जब तक कि फर्स्ट लास्ट पॉइंट जो बिलिंग की होती है, जो डिस्ट्रीब्यूटर को बिलिंग होती है, वहां तक सारा ट्रांसफर कंपनी के अकाउंट में होता है। तो warehouse, mother warehouse to factory to mother warehouse, mother warehouse to state warehouse तक का सारा जो लॉजिस्टिक्स है, plus even delivery to the distributor from the state warehouse, वो सारा कॉस्टिंग कंपनी के अकाउंट में होता है, वो डिस्ट्रीब्यूटर अकाउंट में नहीं होता।
जी राइट, फिर आप नेक्स्ट स्टेप बता रहे थे उसके बाद।
हाँ, दूसरा बता दें, ये तो हुआ एप्लीकेबल जो पॉप एंड मॉम स्टोर्स है उनके लिए, जो इंडिविजुअल स्टोर्स हैं, जो एक किसी के पास एक स्टोर है या दो स्टोर्स है या तीन स्टोर्स है।
जी।
उसके बाद आते हैं मॉडर्न ट्रेड की तरफ। मॉडर्न ट्रेड हो गया जैसे आपका रिलायंस डिजिटल हुआ, क्रोमा हुआ, या अभी नई चेन्स डेवलप हो रही है, कोर मोबाइल चेन है जो गुजरात से ओरिजिनेट हुई, अब दिल्ली में आ गई है।
जी।
तो इन लोगों की बिलिंग ज्यादातर डायरेक्टली कंपनी से डायरेक्ट बिलिंग होती है। तो कंपनी के मदर वेयरहाउस से इनके जो भी आउटलेट्स होते हैं उन आउटलेट को डायरेक्ट बिलिंग की, की जाती है।
जी।
तो इनकी बिलिंग थोड़ी डिफरेंट होती है, इनके डिस्ट्रीब्यूटर बीच में नहीं आता।
जी।
इनकी बिलिंग डायरेक्टली ब्रांड टू की जो ये मॉडर्न ट्रेड है या लार्ज फॉर्मेट स्टोर या ऑर्गेनाइज्ड ट्रेड, जो भी बोले ओटी भी बोलते हैं, ऑर्गेनाइज्ड ट्रेड भी बोलते हैं, एमटी मॉडर्न ट्रेड भी बोलते हैं, एलएफआर लार्ज फॉर्मेट स्टोर भी बोलते हैं, इन लोगों को फिर बिलिंग की जाती है बाय द ब्रांड. ये हो गया सेकंड मोड आपका एलएफआर के लिए। जो एक्सक्लूसिव स्टोर्स होते हैं ब्रांड के, वहाँ ऑब्वियसली ब्रांड डायरेक्टली अपने वेयरहाउस से अपने एक्सक्लूसिव स्टोर में माल की डिलीवरी करता
राइट, तो यानी कि अगर हम पहले वाले मॉडल की बात करें जहां से स्टेट वेयर हाउस में गया सामान फिर आपकी शॉप्स में आने लग गया, और दूसरा जो मल्टी ब्रांड आउटलेट है, बड़े बड़े स्टोर्स हैं, उनमें जो डायरेक्टली सामान पहुंच जाता है, तो कंज्यूमर का फायदा तो दूसरी जगह पे जाने पे होगा। मल्टी ब्रांड आउटलेट में वहां प्राइस थोड़ा कम रहेगा, उनको मिलेगा, क्योंकि वहां पर इतना कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है जो उधर के लेयर सिस्टम था, तो फायदा किसमें है ज्यादा खरीदने में?
है। नहीं देखिए, हर तरीके का फायदा है। देखिए, इसमें रिटेल को फायदा है क्योंकि रिटेल का मार्जिन बेटर होता है मॉडर्न ट्रेड के अंदर। प्राइस तो ज्यादातर ब्रांड कोशिश करते हैं कि मेंटेन की जाए, मतलब ऐसा नहीं होगा कि कस्टमर को बहुत ज्यादा एडवांटेज मिलेगा इन टर्म्स ऑफ प्राइस, शायद एडवांटेज नहीं मिलेगा, but in terms of experience, जो उसको एक्सपीरियंस वहां मिलेगा, क्योंकि वहां जो स्टाफ होगा वो बहुत ट्रेंड स्टाफ होगा, तो वो जो एक्सपीरियंस आपको देगा, जैसे आप एप्पल के स्टोर में जाएंगे तो आपको वो जो एप्पल की जो टीम होती है जिस तरह से आपको प्रोडक्ट को एक्सप्लेन करती है और उसके फीचर्स को एक्सप्लेन करती है, तो ये आपको जो मॉडर्न ट्रेड है वहां आपको ये एडवांटेज मिलेगा कि वहां जो एक्सप्लेनेशन होगा प्रोडक्ट का वो और जो एक्सपीरियंस होगा कस्टमर का वो बेटर होगा। तो I think ये इनटेंजिबल एडवांटेज मिलेगा। टेंजिबल एडवांटेज अगर हम देखते हैं इन टर्म्स ऑफ मार्जिन तो शायद उतना उसको advantage in terms of not margin but in terms of price शायद उतना उसको एडवांटेज नहीं मिले, पर in terms of experience positively उसको एडवांटेज मिलेगा।
राइट। और अब जो पहले का सिस्टम था, जो लेटेस्ट तो नंबर्स ना याद नहीं है, लेकिन अगर हम बात करें जो कमीशन जाता है सुपर डिस्ट्रीब्यूटर को या फिर सब डिस्ट्रीब्यूटर्स को या सिटी डिस्ट्रीब्यूटर्स को, वो वैरी करता था पहले तीन परसेंट से लेके ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट तक, बीस परसेंट तक। अभी भी इतना ही है या अब इसमें कुछ कमी हो गई है?
नहीं, आज की तारीख में तो बहुत डिफरेंस है। ज्यादातर ब्रांड्स की जो मार्जिन है, इंक्लूडिंग अगर मैं सब इंक्लूड कर लेता हूँ, basic discount plus target achievement, जो भी डिफरेंट स्कीम्स कंपनी चलाती है, तो डिस्ट्रीब्यूशन मार्जिन ढाई तीन टके से ऊपर नहीं होता। सो डिस्ट्रीब्यूशन का मार्जिन बहुत टाइट है आज की तारीख में। अगर रिटेल पे जाए तो रिटेल का डायरेक्ट मार्जिन, मतलब जिस रेट पे डीलर ने माल को खरीदा और जिस रेट पे उसने बेचा, अगर उसका हम गैप निकालते हैं तो वो gap more less about four percent. उसके अलावा रिटेल के पास में कुछ बैक एंड से स्कीम आती है which are linked to target achievement, कि आपको एक्स टारगेट आपने किया तो आपको इतना पैसा एक्स्ट्रा, इतना परसेंटेज एक्स्ट्रा मिल जाएगा। वो अलग अलग ब्रांड का अलग अलग होता है, या कोई स्पेसिफिक मॉडल होता है जिसको कंपनी को ज्यादा तादाद में बेचना है या उसको अपना पुराने स्टॉक को खाली करना है, तो उसमें कोई स्पेशल स्कीम होगी जो वो डीलर को देगा, शायद उसमें से कुछ कंपोनेंट डीलर आगे कस्टमर को पास ऑन करते हैं। तो ये सब चीजें अलग होती है, बट बेसिक मार्जिन अगर हम लेंगे तो अप्रोक्सीमेटली ढाई से तीन टका डिस्ट्रीब्यूटर के लिए और अप्रोक्सीमेटली चार टका आपके रिटेलर के लिए। उसके अलावा जो स्कीम होंगी वो वेरी करेंगी मॉडल के ऊपर, टाइमिंग के ऊपर, रिक्वायरमेंट के ऊपर। ब्रांड का क्या रिक्वायरमेंट है, आज ब्रांड किसी को स्टॉक को ज्यादा कैरी कर रहा है, स्टॉक का मूवमेंट कम है, तो शायद उसमें वो पीछे से कोई स्कीम चलाएगा, तो वो स्कीम पूरा रखे डीलर नहीं रखे, वो डीलर का चॉइस है। तो अगर वो डीलर ज्यादा रख लेगा तो उसकी मार्जिन चार टके से बढ़ जाएगी। अगर ऑटोमेटिकली मार्केट ऑपरेटिंग प्राइस नीचे सभी उसको प्राइस को डाउन करके बेचना शुरू करते हैं because stock उनको खाली करना है, तो एमओपी गिर जाएगी तो वापस चार परसेंट मार्जिन आ जाएगी। तो वो थोड़ा सा वेरिएशन चलता रहेगा।
राइट। सो अरे आपको क्या लगता है कि जो Offline Market है या रिटेलर्स वो मार्केट में अपना दबदबा बनाए रख सकते हैं, क्योंकि कंपटीशन काफी आ रहा है, ऑनलाइन प्लेयर्स भी आ रहे हैं, क्या वो सर्वाइव कर सकते हैं या आपको लगता है कि बीच में कुछ ना कुछ डिफरेंट डेवलपमेंट होगी उनके सर्वाइवल के लिए?
देखिए, दो तीन चीजें हैं इसमें। पहली चीज आती है कि ऑफलाइन का ओवरऑल ऑफलाइन का क्या होगा, तो आज की तारीख में करीब ऑफलाइन का कंट्रीब्यूशन 55% के करीब है। मैं अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ, कोई 45 बोलता है, कोई 48 बोलता है, मैं 45 लेके चल रहा हूँ। तो 45% कंट्रीब्यूशन ऑफलाइन का, ऑनलाइन का है और करीब 55% कंट्रीब्यूशन ऑफलाइन का है। मेरा मानना है कि offline is bigger than online, ये ये बात तो गिवन है।
ये पहले ऑलमोस्ट 80 परसेंट होता था, अब ये ऑलमोस्ट 55 तक आ गया है।
हाँ जी, एब्सोल्युटली। ऑनलाइन पहले ऑफलाइन कंट्रीब्यूशन बहुत हाई था, ऑनलाइन लो था, बट आज की तारीख में offline is able to maintain at 55% और आने वाले वक्त में मेरा मानना है कि ऑफलाइन कंट्रीब्यूशन थोड़ा बहुत बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। तो ऑनलाइन से हम ये उम्मीद करें कि प्लेयर्स और, और आएंगे या ऑनलाइन का कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा, तो मेरे हिसाब से ऑनलाइन का कंट्रीब्यूशन बढ़ना इतना आसान नहीं है जितना पहले था। ऑफलाइन का कंट्रीब्यूशन इतना ही रहेगा या शायद बढ़ेगा। दूसरी चीज, ऑफलाइन के with in offline, with in offline मैंने आपको बोला तीन कॉम्पोनेंट है। एक पॉप एंड मॉम स्टोर्स हैं जो इंडिविजुअल स्टोर्स हैं या सिंगल स्टोर्स जिनको बोलते हैं, या जिसमें सिंगल ओनर है उसके दो स्टोर है या तीन स्टोर है या एक स्टोर है। और दूसरा जो मैंने आपको आ, बोला जो मॉडर्न ट्रेड, जैसे मैंने आपको कोर Mobiles का एग्जांपल दिया, तो उनकी तादाद, ये जो मॉडर्न ट्रेड है इनकी तादाद बढ़ेगी बिकॉज ये डायरेक्ट ब्रांड से डीलिंग होगी। ब्रांड के लिए बड़ा ईजी होता है कि मॉडर्न ट्रेड को अप्रोच करके, क्योंकि मॉडर्न ट्रेड बड़े क्वांटिटी कमिट कर पाती है एक साथ उनको। तो जब ऑनलाइन नहीं रहेगा तो ऑफलाइन के अंदर विद इन ऑफलाइन ये जो पचपन परसेंट है, इसमें से आज की तारीख में मॉडर्न ट्रेड का कंट्रीब्यूशन करीब twenty percent, pop and mom stores का कंट्रीब्यूशन करीब थर्टी परसेंट। तो ये जो मॉडर्न ट्रेड का जो कंट्रीब्यूशन है बीस टके का, ये मेरे हिसाब से और बढ़ेगा और ये बहुत तेजी से बढ़ेगा अगले एक या दो साल के। तो जो इंडिविजुअल स्टोर है और खास करके जो छोटे स्टोर्स है, वो छोटे स्टोर्स का मर्जर होगा विद दी मॉडर्न ट्रेड या जो हम बोल रहे हैं जो लार्ज फॉर्मेट स्टोर या जो ऑर्गेनाइज ट्रेड है जैसे कोर मोबाइल है, उनके साथ में लोगों का मर्जर शुरू हो जाएगा। तो कंट्रीब्यूशन ऑफ मॉडर्न ट्रेड बढ़ेगा, contribution of pop and mom store घटेगा और कंट्रीब्यूशन ऑफ एक्सक्लूसिव में ज्यादा चेंज नहीं आएगा except for brands like Apple, क्योंकि एप्पल के स्टोर जो दो खुले हैं, जो मैंने सुना है पहले महीने के अंदर उन्होंने एक करोड़ पर डे का टर्नओवर क्लॉक किया है, जो साकेत वाला स्टोर है उनका, तो उनके उनके केस में एक्सक्लूसिव स्टोर का कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा। बाकी ब्रांड्स में मुझे नहीं लगता एक्सक्लूसिव स्टोर का कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा, बट मॉडर्न ट्रेड का बढ़ेगा। बट टोटल ओवरऑल अगर हम देखेंगे, जो मैंने आपको पचपन परसेंट का फिगर दिया था ऑफलाइन का, उसमें शायद इतनी ज्यादा बढ़ोतरी नहीं हो, तीन चार परसेंट आगे पीछे हो सकता है, आगे ही होगा, बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। But yes, with in fifty five percent जो मॉडर्न ट्रेड का बीस परसेंट कंट्रीब्यूशन है वो पॉजिटिवली ऊपर ऊपर जाएगा और जो पॉप एंड मॉम स्टोर का, इंडिविजुअल स्टोर का कंट्रीब्यूशन है वो नीचे गिरेगा।
जी बिल्कुल, जो आपने कहा था कि इनका शायद बढ़ ही सकता है, कम तो नहीं होगा, तो उसके पीछे का मेन रीजन ये भी हो सकता है कि जो कंज्यूमर्स होंगे वो लुक एंड फील करना चाहेंगे डिवाइस को, और साथ ही साथ जो ये स्टोर्स हैं ये लोग बंडल्ड ऑफर्स निकालते रहेंगे कुछ ना कुछ, उसकी वजह से इनका बढ़ोतरी होगी।
एब्सोल्युटली। एक तो जो मैंने आपको बोला एक्सपीरियंस, आई थिंक सबसे बड़ी चीज होगी कि जो मॉडर्न ट्रेड में उसको एक्सपीरियंस मिलेगा वो बेटर होगा, क्योंकि अगर एएसपी बढ़ रही है तो हर आदमी उम्मीद करेगा कि भैया मैं फोन को एक बार देख के यूज करके जज करूं, अपना डिसीजन लूं, और वो जजमेंट उसको ऑफलाइन में मिलेगा, ऑनलाइन में तो मिलेगा नहीं। तो इस वजह से पहली बात तो कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा ही बढ़ेगा।
बिल्कुल, और अगर देखा जाए तो ऑफलाइन जितने भी ब्रांड है जो पहले ऑनलाइन स्पेसिफिक ब्रांड होते थे, खाली ऑनलाइन में प्रोडक्ट बेचते थे, अब जितने भी उनके प्रोडक्ट लॉन्च हो रहे हैं उनमें प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, कुछ होती है, एक चीज तो कर, कहते ही कहते हैं आजकल कि हम लोग Offline Market में अपने आप को मजबूत कर रहे हैं, उसमें एक्सपैंड करेंगे। रीजन यही है कि उनको लग रहा है, उनको पता लग गया है कि भैया offline market is there to stay और इसमें फोकस करो वरना हम मेजर चंक मार्केट का खोने लगेंगे। तो वो धीरे धीरे करके उसकी तरफ बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक और चीज पूछना चाहूंगा अजय, चलते चलते हमने यहाँ पर Offline Market की तो बात कर ली, पर ऑनलाइन मार्केट भी तो कुछ ना कुछ करेगा अपना शेयर बढ़ाने के लिए, क्योंकि उनके पास ये प्रोडक्ट डायरेक्टली मिल जाएगा जो स्टेट वेयर हाउस है, डार्क मार्क उनके डिलीवर हो जाएगा, या फिर सेंट्रल वेयर हाउस में तो डिस्ट्रीब्यूशन की चिंता भी नहीं है क्योंकि जो उनका मेन वेयर हाउस है वहां पर ही है, वहां से डिस्पैच हो जाएगा। तो क्या वो लोग कमिटमेंट वमिटमेंट नहीं देते कि हम इतनी सही कर देंगे?
आप ऑनलाइन की बात कर रहे हैं कमिटमेंट?
जी।
ऑनलाइन का देखिए, आज मेरे, मेरे हिसाब से आज की तारीख में कोई ऑनलाइन वाला कमिटमेंट नहीं करेगा। एक फिगर लॉक किया जाता है कि अप्रोक्सीमेटली भाई इतना क्वांटिटी हमारे हिसाब से based on past trend, based on price segment, एक जजमेंट लिया जाता है कि इतनी क्वांटिटी मूव करनी चाहिए एंड गिवन द कंपैरिजन, तो सारी चीजें देख जाती हैं। इनके यहाँ पे प्लानोग्राम्स होते हैं ऑनलाइन के पास में, जो कंपेयर करते हैं नए नए प्रोडक्ट जो भी ब्रांड लेके आता है उस ब्रांड के प्रोडक्ट को देखा जाता है vis-a-vis कंपटीशन, vis-a-vis प्राइस सेगमेंट, उस प्राइस सेगमेंट का कंट्रीब्यूशन कितना है ओवरऑल सेल में, vis-a-vis उसका क्या नई चीज उसमें आई है, डिजाइन क्या फैक्टर है, ये सारी चीजें देखी जाती हैं। उसके बाद में एक जजमेंट लिया जाता है बिटवीन ब्रांड एंड पार्टनर कि कितनी अप्रोक्सीमेट सेल, क्योंकि ब्रांड का भी अपना एक एक्सपेक्टेशन होता है कि भाई ये हम ऑनलाइन को देंगे तो हमारी इतनी उम्मीद है ऑनलाइन हमारा इस्तेमाल करेगी, ऑनलाइन भी आप एक फिगर देती है, एक इनडायरेक्ट कमिटमेंट होता है, बट ऐसा कोई रिटर्न डाउन कमिटमेंट मेरे जहां तक मेरी नॉलेज है ऐसा कोई रिटर्न डाउन कमिटमेंट नहीं होता।
बिल्कुल बिल्कुल। अजय थैंक यू वेरी मच, काफी बड़ा मजा आया आपसे, और खासकर Offline Market में डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसको डिकोड करने में काफी मजा आया, और मुझे यकीन है कि बहुत सारे व्यूअर्स को ये चीज पता लगी होगी डिस्ट्रीब्यूशन होता है कैसा है, क्योंकि पहले वर्ड बस यही सुनते हैं कि ऑफलाइन में डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, मार्जिन होता है, वो होता है, लेकिन कोई ऐसा चीज नहीं थी कि लोग कनेक्ट कर सके डॉट को एग्जैक्टली होता क्या है। पर यहाँ पर मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ कि शॉपिंग करने का मतलब होता है जेब ढीली करनी है, आप जाएंगे कुछ सामान करें, जेब ढीली तो करेंगे करेंगे, लेकिन आप ये बताइए कि आप लोग जब मार्केट जाते हैं, ऑनलाइन में भी शॉपिंग करते हैं, ऑफलाइन में भी शॉपिंग करते हैं, शॉपिंग का आनंद किसमें आता है, वो फीलिंग आपको किसमें आती है कि आज मैंने शॉपिंग की, कुछ लेकर आया हूं, ऑनलाइन में या फिर ऑफलाइन में? और अगर आपको मौका मिलेगा, बिल्कुल, और हम व्यूअर से भी यही पूछ लेते हैं कि अगर आपको मौका मिलेगा और प्राइस में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, आप प्रेफर क्या करेंगे, ऑनलाइन में शॉपिंग करना, ऑफलाइन में?
ऑफलाइन।
बताइए कमेंट्स के जरिए। मुझे और अजय को दीजिए इजाजत, जल्दी मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा।